इसमें आपको दो मोस्ट इंपॉर्टेंट Ingredient का यूज करना है और इन दोनों Ingredient का यूज करने से ये जो शैम्पू है वो परफेक्ट रेडी होता है, ठीक है।
और चाहे आपने कितनी भी हैवी हेयर ऑयलिंग की हो, जैसे आप देख सकते हैं मैंने बहुत सारा ऑयल अपने बालों में लगाया हुआ है और ये शैम्पू आपके बालों से ऑयल को पूरी तरीके से निकाल देता है। साथ ही साथ आपके बालों को रफ और ड्राई नहीं बनाएगा। आप जैसे मेरे बाल देख सकते हैं, आपके hair growth में ये शैम्पू बहुत ज़्यादा सपोर्ट करने वाला है। इसको यूज़ करते हैं अगर आप तो आपके बाल बहुत तेज़ी से घने भी होंगे, लंबे भी होंगे, झड़ना बंद हो जाएंगे, बालों में कमाल की शाइन आएगी, जैसे अभी आप मेरे बाल देख सकते हैं।
बोला गया है प्रैक्टिस मेक्स you perfect और ये बात बिल्कुल भी सही है। आज एक साल हो गए मैं अपने बालों में natural shampoo का यूज़ करती हूँ। घर पे ही मैं शैम्पू बनाती हूँ और उसी का यूज़ करती हूँ अपने बालों में। एक साल पहले ही केमिकल वाले शैम्पूज का इस्तेमाल करना बंद कर दिया था क्योंकि उनमें बहुत सारे केमिकल्स होते हैं जो आपके बालों में बिल्डअप होते जाते हैं विद टाइम और आपके बालों को बहुत ज़्यादा डैमेज करते हैं, ठीक है। और natural shampoo को बनाना परफेक्ट तरीके से बहुत ज़्यादा मुश्किल होता है क्योंकि एक साल लगा मुझे ये टेक्निक सीखने में, ठीक। तो जब भी मैं natural shampoo बनाती थी आंवला, रीठा, शिकाकाई का इस्तेमाल करके, तो मेरे बालों से वो हमेशा या तो टपकते ही रहते थे क्योंकि वो बहुत ज़्यादा लिक्विड ही होते थे, या फिर क्या होता था कि बालों से ऑयल अच्छे से नहीं निकलता था। और हाल ही में मुझे एक बहुत ही अच्छी सी ट्रिक पता चली है जिसकी हेल्प से आप अपने natural shampoo को बहुत ही अच्छे तरीके से बना सकते हैं। ये आपके बालों से पूरी तरीके से ऑयल को निकाल देता है, साथ ही साथ ये टपकता भी नहीं है। Hi everyone, नमस्ते, मैं हूं गरिमा और स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पे। अगर आप नए हैं मेरे यूट्यूब चैनल पे तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। मेरी वीडियो को आप जितना ज़्यादा शेयर कर सकते हैं प्लीज शेयर किया करिए, और अगर आप लोगों को मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक जरूर करिएगा। और अब चलिए बिना किसी देरी के वीडियो शुरू कर लेते हैं।
इस natural shampoo को बनाने के लिए आपको एक मुट्ठी के बराबर रीठा लेना है। रीठा आपके बालों से डैंड्रफ को पूरी तरीके से हटा देता है और डैंड्रफ बहुत बड़ा रीज़न होता है हेयर लॉस के पीछे। तो ये आपका हेयर लॉस स्टॉप करेगा, hair growth प्रमोट करेगा, साथ ही साथ ये आपके बालों में बहुत अच्छी सी शाइन ऐड करता है, hair growth प्रमोट करने में बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। अब यहाँ पे जो नेक्स्ट Ingredient है वो है हमारा शिकाकाई। तो यहाँ पे आपको एक बड़ा सा शिकाकाई ले लेना है अगर आप खड़ा शिकाकाई ले रहे हैं तो, ठीक है। अच्छा देखिए, शिकाकाई आपके जो स्कैल्प के पोर्स होते हैं उनको बहुत ही डीपली क्लीन करने का काम करता है, साथ ही साथ premature hair greying को ट्रीट करता है और आपके बालों में बहुत अच्छी सी शाइन ऐड करता है। अब यहाँ पे जो नेक्स्ट Ingredient है वो है हमारा आंवला। मैंने यहाँ पे ड्राई आंवला लिया हुआ है। आंवला भी premature hair greying को ट्रीट करता है, आपके बालों के लिए बहुत अच्छा होता है। ये आपके स्कैल्प में ब्लड सर्कुलेशन बूस्ट करता है और hair growth प्रमोट करता है, ठीक है। तो देखिए, आंवला, शिकाकाई और रीठा, ये तीनों चीज़ें कॉमन होती हैं natural shampoo बनाने के लिए। ये तीनों चीज़ें आपको यूज़ करना ही है, ठीक है। लेकिन इन्हीं सब तीनों चीज़ों का यूज़ करके अगर आप शैम्पू बनाएंगे तो बहुत रनी हो जाएगा। तो कुछ Ingredient और ऐड होने हैं। देखिए, यहाँ पे एक चम्मच के बराबर मैंने Brahmi Powder लिया है। Brahmi Powder आपके premature hair greying की प्रॉब्लम को ट्रीट करता है।
hair growth में सपोर्ट करता है, साथ ही साथ आपके बालों को बहुत ज़्यादा मजबूत बनाता है। दूसरा मैंने यहाँ पे bhringraj पाउडर ऐड किया। ये दोनों ही हर्ब्स आयुर्वेदिक हर्ब्स हैं जो आपके बालों के लिए बहुत ही अच्छी होती हैं, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने दो चम्मच के बराबर bhringraj पाउडर का यूज़ किया है। Bhringraj powder premature hair greying को भी ट्रीट करता है, hair growth सपोर्ट करता है, ठीक है। जो जो चीज़ें मैं यहाँ पे इस्तेमाल कर रही हूँ सबका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स आप ज़रूर चेक कीजिएगा। अब देखिए यहाँ पे जो मोस्ट इंपॉर्टेंट Ingredient है इस शैम्पू को बनाने के लिए वो है हमारा फेनुग्रीक सीड। इसको आपको ज़रूर यूज़ करना है। आंवला, रीठा, शिकाकाई ये सारी चीज़ें तो natural shampoo में यूज़ होती ही हैं, तो उसके अलावा जो मोस्ट इंपॉर्टेंट Ingredient है वो है हमारा फेनुग्रीक सीड। फेनुग्रीक सीड और नेक्स्ट Ingredient है हमारा हिबिस्कस फ्लावर यानी गुड़हल का फूल। ये दोनों चीज़ें आप ऐड करेंगे तो ये शैम्पू को बॉडी देती हैं, मतलब कि शैम्पू आपका थिक होता है। अगर बहुत ज़्यादा लिक्विडी शैम्पू होगा तो उससे आपका बाल साफ नहीं होगा, आपके बालों में ऑयल रह जाएगा। इसलिए ये दोनों Ingredient बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं। दो तीन चम्मच के बराबर आप फेनुग्रीक सीड यानी मेथी सीड ऐड करिए, और आप अगर फ्रेश यूज़ कर रहे हैं गुड़हल के फूल का तो दो तीन गुड़हल का फूल यूज़ कर लीजिए। अगर ड्राई यूज़ कर रहे हैं तो एक मुट्ठी के बराबर आप हिबिस्कस फ्लावर ड्राई वाला ले लीजिए। अब डालिए इसमें पानी आप, फिर उसके बाद क्या करना है, इसको ढक के आप रात भर के लिए छोड़िए। अभी आपको वीडियो स्किप नहीं करना है, पूरी वीडियो देखिए। तो देखिए ये बहुत अच्छे से सोख हो चुका है और सारे Ingredient बहुत अच्छे से सॉफ्ट हो गए हैं, फूल गए हैं। अब क्या करना है, रीठा जो होता है उसमें सीड होती है, तो रीठा में जो भी सीड है अच्छे से आप देख के सीड निकाल लीजिए। अगर इसमें सीड रह जाएगा तो आपका Grinder टूट सकता है, ठीक है। तो सीड निकाल लीजिए। अच्छा, अभी आपको इसको Grinder में डाल के ग्राइंड नहीं करना है, ठीक है, नहीं तो आपका शैम्पू अच्छा नहीं बनेगा। मोस्ट इंपॉर्टेंट स्टेप अभी शुरू होने जा रहा है और वो ये है कि आप इसको गैस पे रखिए और धीमी आंच रखिएगा और इसको रिड्यूस करके हाफ करिए। जितना पानी था वो जल के जब तक हाफ नहीं हो जाता तब तक आपको इसको पकाते रहना है। अभी ये रिड्यूस होके हाफ हो गया है। इसको पूरी तरीके से ठंडा नहीं करना है। जब ये हल्का सा गर्म रहता है तभी हमें इसे ग्राइंड करना है। जब ये हल्का गर्म रहता है ना तब आप ग्राइंड करते हैं तो बहुत ही ईजिली ग्राइंड हो जाता है और ये शैम्पू बहुत ही इफेक्टिव बन के तैयार होता है। तो अभी क्या करना है कि इसको Grinder में डालिए, खूब अच्छे से ग्राइंड कर लीजिए। अभी देखिए इसमें बहुत ही कम रेजिड्यू है क्योंकि बहुत ही अच्छा सा पेस्ट बन गया है जैसे आप देख सकते हैं। और ये देखिए रनी बिल्कुल भी नहीं है, ये थिक है, तो ये आपके बालों से टपकेगा नहीं और ये आपके बालों को बहुत अच्छे से क्लीन करेगा। एट द सेम टाइम आपके बालों को ड्राई नहीं करेगा। अच्छा देखिए, जो मार्केट वाला शैम्पू होता है, जो केमिकल वाला शैम्पू होता है, उसके अंदर सिलिकॉन होता है जो आपके बालों के ऊपर ना एक लेयर बिल्डअप कर देता है और समय के साथ साथ बहुत सारा लेयर बिल्डअप होता जाता है और वो आपके बालों को बहुत ज़्यादा डैमेज करता है। ये आप देख सकते हैं मेरे बालों में कितना ज़्यादा ऑयल है। मैंने बहुत हैवी हेयर ऑयलिंग की हुई है, आपको देख के पता भी चल रहा होगा, इसलिए मैंने आप लोगों को पहले ही अपना बाल दिखा दिया ताकि आपको समझ आए कि ये शैम्पू कितने अच्छे से काम करता है।
अब अच्छे से इस शैम्पू को अपने पूरे स्कैल्प में और पूरे बालों में लगाना है, ठीक है। जैसे आप हेयर मास्क लगाते हैं, मेहंदी लगाते हैं, उसी तरीके से आपको बहुत अच्छे से इसको अपने पूरे स्कैल्प में, बालों में लगा लेना है। जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पे मैं लगा रही हूँ। और अच्छे से अपनी हेयर लाइन भी कवर कर लीजिएगा, क्योंकि ये शैम्पू बहुत ज़्यादा इफेक्टिव है। इसके अंदर बहुत सारी हर्ब्स हैं जो आपके बालों के लिए बहुत ज़्यादा अच्छी होती हैं। इसको मैं एक घंटे के लिए छोड़ूंगी, सिर्फ एक या दो घंटे के लिए। उसके बाद देखिए कितने अच्छे से बाल साफ हो गए हैं, बाल में कोई ऑयल नहीं है। साथ ही साथ आप शाइन देखिए बालों में इतनी ज़्यादा शाइन आ जाती है, इतने ज़्यादा हेल्दी हो जाते हैं आपके बाल ना कि मैं आपको क्या बताऊं। अगर आप रेगुलर बेसिस पे इस शैम्पू का यूज़ करेंगे तो आपका हेयर लॉस नहीं होगा, आपके बाल बहुत अच्छे हो जाएंगे। देखिए जो केमिकल वाले शैम्पू होते हैं ना, वो आपके बालों को विद टाइम बहुत ज़्यादा डैमेज करते हैं और एक वक्त ऐसा आ जाता है कि आपका बहुत ज़्यादा हेयर लॉस होता है। और यकीन मानिए वो केमिकल वाले शैम्पू कंडीशनर्स होते हैं वो आपके बालों को सिर्फ और सिर्फ नुकसान पहुंचा रहे होते हैं, वो आपको बाद में रियलाइज़ होता है। तो इसलिए उन सारे चीज़ों का यूज़ मत करिए, इस शैम्पू का यूज़ करिए, बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा आपको।
अच्छा, इस natural shampoo को ना अपने बालों में थोड़ी देर के लिए आप छोड़िएगा, एटलीस्ट वन आवर के लिए छोड़िएगा। उसके बाद देखिए आपके बालों से सारा ऑयल निकाल देगा। लेकिन जिस तरीके से मैंने शैम्पू बनाना बताया है आप उसी तरीके से बनाइएगा। उसके बाद अपना एक्सपीरियंस भी मेरे साथ शेयर करिएगा, ठीक है। चाहे जितनी हैवी हेयर ऑयलिंग करके रखी है आपने, ये शैम्पू आपके बालों से ऑयल को पूरी तरीके से निकाल देगा। तो ये थी मेरी आज की वीडियो। इस तरीके की बहुत सारी वीडियोस देखने के लिए प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। मेरी वीडियो को आप जितना ज़्यादा शेयर कर सकते हैं शेयर करिएगा। अगर आप लोगों को मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक करिएगा। और अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय एंड स्टे हैप्पी।